नमस्कार, मैं प्रिया धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। देश में बीते दिन कोरोना के उन्नीस नौ सौ अड़सठ नए केस मिले और छह सौ तिहत्तर मरीजों की जान चली गई है। इस दौरान अड़तालीस हजार आठ सौ सैंतालीस लोग रिकवर हुए, जिससे अब तक ठीक होने वालों की संख्या बढ़कर चार करोड़ बीस लाख छियासी हजार तीन सौ तिरासी हो गई है। देश में इस समय कोरोना के दो लाख चौबीस हजार एक सौ सतासी एक्टिव केस है, जिसकी दर शून्य दशमलव पाँच दो प्रतिशत है। कोविड इन्फेक्शन से अब तक पांच लाख ग्यारह हजार नौ सौ तीन लोगों की जान जा चुकी है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव और पत्नी डिंपल यादव ने जसवंत नगर में अपने मताधिकार का प्रयोग किया। वोट देने के बाद अखिलेश यादव ने भाजपा की योगी सरकार पर जमकर हमला किया। इसके साथ ही अखिलेश यादव ने आतंकवादी से पिता के रिश्ते पर सफाई भी दी। अखिलेश यादव ने कहा कि कोई भी आतंकवादी है उस पर कार्रवाई की जाए, आतंकवादियों के ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो। भाजपा स्ट्रैटेजी से चलती है, उन्हें पता है कि चुनाव पहले आरोप लगाया जाता है, आतंकी का मुद्दा बीजेपी की चाल है। ठाणे पुलिस ने एनसीबी के मुंबई क्षेत्र के पूर्व निदेशक समीर वानखेड़े पर धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया है। ये केस उनके मालिकाना हक वाले एक होटल और बार का लाइसेंस हासिल करने में हेरफेर को लेकर दर्ज हुआ है। जिलाधिकारी राजेश नार्वेकर ने नवी मुंबई स्थित होटल और बार का ये लाइसेंस रद्द करते हुए दावा किया था कि इसे गलत जानकारी देकर और धोखाधड़ी करके हासिल किया गया था। पश्चिम बंगाल सरकार में मंत्री साधन पांडे का आज सुबह मुंबई में निधन हो गया है। उन्होंने इकहत्तर साल की उम्र में अंतिम सांस ली। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने ट्वीट करके इसकी जानकारी साझा की है। मालूम हो कि बंगाल सरकार में पांडे उपभोक्ता मामले, स्वयं सहायता समूह और स्वरोजगार मंत्रालय संभाल रहे थे। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है कि चीन द्वारा सीमा समझौता का उल्लंघन करने के बाद उसके साथ भारत के संबंध बहुत कठिन दौर से गुजर रहे हैं। जयशंकर ने कहा कि सीमा की स्थिति संबंधों की स्थिति का निर्धारण करेगी। विदेश मंत्री ने म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन एमएससी 2022 परिचर्चा को संबोधित करते हुए ये बातें कही। जयशंकर ने एक सवाल के जवाब में ये भी कहा कि भारत को चीन के साथ एक समस्या है और समस्या यह है कि उन्नीस सौ पचहत्तर में पैंतालीस साल तक सीमा पर शांति रही, स्थिर सीमा प्रबंधन रहा, कोई सैनिक हताहत नहीं हुआ था। कांग्रेस नेता शशि थरूर सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं और अक्सर अपने कमेंट्स की वजह से चर्चा भी बटोरते हैं। हालांकि इस बार सोशल मीडिया पर उनकी पोस्ट पर कुवैत के भारतीय दूतावास ने उन्हें नसीहत दे, दे डाली है। दूतावास की तरफ से कहा गया है कि शशि थरूर ने एक पाकिस्तानी एजेंट के भारत विरोधी ट्वीट का समर्थन किया है, जो कि नहीं होना चाहिए। आपको बता दें कि पाकिस्तान के एक शख्स ने ट्वीट किया था कि कुवैत के कुछ सांसदों ने मांग की है कि भारत में सत्ताधारी दल के किसी भी नेता को कुवैत में एंट्री ना दी जाए। शशि थरूर ने इस ट्वीट को रीट्वीट कर दिया था। पंजाब विधानसभा चुनाव में फिर से लड़ने वाले अठहत्तर विधायक यानी कि सतहत्तर प्रतिशत की संपत्ति में दो प्रतिशत से दो हजार नौ सौ चौवन प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हुई है। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की एक रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है। दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव के बीच इन एक सौ एक विधायकों के चुनावी हलफनामे के विश्लेषण के आधार पर औसत संपत्ति वृद्धि दो दशमलव करोड़ है। देश की स्वदेशी वैक्सीन कोवैक्सीन को लेकर अच्छी खबर सामने आई है। दरअसल कोवैक्सीन अब अमेरिका में एक कोरोना वैक्सीन उम्मीदवार के रूप में मानी जाएगी। ये जानकारी शनिवार को भारत बायोटेक ने दी है। भारत बायोटेक ने कहा है कि ऑक्यूजेन ने घोषणा की है कि अमेरिकी खाद्य और औषधि प्रबंधन ने कोवैक्सीन के रूप में कोरोना वैक्सीन उम्मीदवार की मंजूरी दे दी है। ऑक्यूजेन अमेरिका और कनाडा में कोवैक्सीन का सह विकास कर रहा है। कर्नाटक में हिजाब के मुद्दे पर उठे विवाद के बीच राज्य सरकार ने उच्च न्यायालय को बताया कि उसके 5 फरवरी के सरकारी आदेश यानी कि जीओ में हिजाब पर प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। केवल कॉलेज विकास समितियों यानी कि सीडीसी को स्कूल की पोशाक तय करने का अधिकार दिया गया है। महाधिवक्ता प्रभुलिंग नवदगी ने शुक्रवार को मुख्य न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी को अध्यक्षता वाली पूर्णपीठ को बताया है कि शैक्षणिक संस्थानों में धार्मिक प्रतीकों से जुड़े मामलों में हस्तक्षेप नहीं करने के लिए सतर्क रुख अपनाया गया है। पंजाब के मुख्य चुनाव अधिकारी ने शनिवार को साहिबजादा अजीत सिंह नगर के सीनियर एसपी के आप संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के खिलाफ आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करने और अन्य दलों के खिलाफ बेबुनियाद आरोप लगाने के लिए प्राथमिकी दर्ज करने को कहा है। शिरोमणि अकाली दल की शिकायत के बाद पंजाब के मुख्य चुनाव अधिकारी ने सीनियर एसपी एसएएस नागर से केजरीवाल के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश दिया गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया देश की आर्थिक राजधानी मुंबई के अपने दो दिवसीय मुंबई दौरे पर हैं। आज रविवार को दौरे के अंतिम दिन उन्होंने जन औषधि केंद्र का औचक और अनियोजित निरीक्षण किया। केंद्रीय मंत्री मंडाविया के कार्यालय ने ट्वीट कर बताया है कि इस औषधि केंद्र पर जनता के लिए सबसे अच्छी दवाई सस्ते दाम में उपलब्ध है। जम्मू की जूही की आवाज में इतनी मदहोशी और जादू है कि जब वो अपने पिता या भाई के साथ डोगरी में गाने गुनगुनाती है तो भाषा ना समझने या जानने वाला व्यक्ति भी उनसे जुड़े बिना नहीं रह पाता। दोस्तों, डोगरी जम्मू क्षेत्र में मुख्य रूप से ये बोली जाती है। इसके अलावा पंजाब और हिमाचल प्रदेश के कुछ इलाकों में भी यह प्रचलित है। जूही साल 2011 से इसे गा रही है, लेकिन कोरोना काल में हुए लॉकडाउन के दौरान जब उन्होंने अपने भाई के साथ गाने की वीडियोज यूट्यूब पर, फेसबुक पर अपलोड की तो उसके बाद देखते ही देखते इनके प्रशंसकों की संख्या और लोकप्रियता बढ़ती दिखाई दे रही है। भारत में किसान को अन्नदाता कहा जाता है। देश के सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में कभी आधे की हिस्सेदारी रखने वाला कृषि क्षेत्र आज लाभकारी नहीं माना जाता। देश के किसानों की खुशहाली, अधिक आय और उन्नत खेती के लिए कोई हल खोजना आवश्यक हो जाता है, लेकिन इससे पहले समस्या के मूल में जाने की जरूरत महसूस होती है। भारत में किसानों की बदहाली का प्रमुख कारण है खेती के आधुनिक और बाजारोन्मुख तरीकों की जानकारी किसानों तक सरल भाषा में ना पहुंचना। साल दर साल किसान पुराने फसल चक्र और तरीके अपनाते रहते हैं और कहानी वही रह जाती है, कम उत्पादन, कम मुनाफा और घाटा। अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम का आज स्थापना दिवस है। दोनों राज्यों का गठन 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को हुआ था। इसी के साथ ये दोनों भारत के 23वें और 24वें राज्य बने थे। आज के इस अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दोनों राज्यों के लोगों को बधाई दी। साथ ही दोनों राज्यों की प्राकृतिक सुंदरता और लोगों की शानदार प्रतिभा की सराहना की।
देश भर में चुनाव आते ही जगह जगह पर प्रचार प्रसार शुरू हो जाते हैं। सड़कों मैदानों के लिए विभिन्न परिसरों में भी चुनावी कार्यक्रम किए जाते हैं। वहीं त्रिपुरा के शिक्षा विभाग ने इस संबंध में एक सख्त कदम उठाया है। पढ़ाई चलते वक्त स्कूल परिसर में विभाग ने राजनीतिक रैली और कार्यक्रम पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि कई प्रधानाध्यापकों के एक वर्ग के खिलाफ कुछ रिपोर्ट मिलने के बाद त्रिपुरा के शिक्षा विभाग ने यह फैसला लिया है। स्वतंत्रता समर में अत्यंत कठिन परिस्थितियों और हताशा के घने बादलों के मध्य आकाशीय विद्युत की कौंध थी। विनायक दामोदर सावरकर का आत्मविश्वास और दृढ़ निश्चय वो क्रांति की आकाशगंगा के प्रखतर नक्षत्रों में से एक थे, जिन्होंने नवीन भारत को गढ़ने की प्रेरणा दी थी। फेनी नदी में कटाव की समस्या से निजात पाने और इसके पानी को पीने योग्य बनाने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाएँगे। इसको लेकर भारत और बांग्लादेश के बीच सहमति बन गई है। बीते शनिवार को भारत बांग्लादेश के उच्चाधिकारियों ने भारत बांग्लादेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बहने वाली फेनी नदी के आसपास के इलाकों का निरीक्षण किया। इसके साथ ही नदी का पानी को लेकर भी लंबे समय से चल रहा गतिरोध खत्म हो गया है। देश की राजनीतिक पार्टियों द्वारा किए जाने वाला हवा हवाई और फ्री के वादों पर जल्द लगाम लग सकता है। इसी के मद्देनजर सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की गई है। याचिका में केंद्र और भारत के चुनाव आयोग को राजनीतिक दलों को विनियमित करने और उन्हें जवाबदेह बनाने के लिए निर्देश देने की मांग की गई है। बता दें कि वकील अश्विनी कुमार उपाध्याय ने अपने वकील अश्विनी कुमार दुबे के माध्यम से ये याचिका दायर की है। याचिकाकर्ताओं ने चुनाव आयोग से चुनाव चिन्ह को जब्त करने और चुनावी घोषणा पत्र में किए गए अपने आवश्यक तर्कसंगत वादों को पूरा करने में विफल रहने वाले राजनीतिक दलों की मान्यता रद्द करने का निर्देश देने की मांग की है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली समेत देश के कई राज्यों में इन दिनों मौसम साफ है। दिन में तेज धूप निकलने के साथ ही लोगों को ठंड से भी राहत मिल रही है। वहीं एक बार फिर से मौसम करवट लेने लगा है। देश के कई हिस्सों में अगले कुछ दिनों में बारिश होने की उम्मीद जताई गई है। पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में बाईस और तेईस फरवरी को बारिश हो सकती है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने शनिवार को भविष्यवाणी की और भारत के कई राज्यों में अगले कुछ दिनों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने शनिवार को कहा है कि चीन द्वारा सीमा समझौता का उल्लंघन करने के बाद उसके साथ भारत के संबंध बहुत कठिन दौर से गुजर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि सीमा की स्थिति दोनों देश के संबंधों की स्थिति का निर्धारण करेगी। विदेश मंत्री यहाँ म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन 2022 परिचर्चा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि भारत को चीन के साथ एक समस्या है। समस्या यह है कि उन्नीस सौ पचहत्तर से पैंतालीस साल तक सीमा पर शांति रही, स्थिर सीमा प्रबंधन रहा, कोई सैनिक हताहत नहीं हुआ। भारतीय टेस्ट टीम के कप्तान के रूप में रोहित शर्मा को फिर से नियुक्त कर दिया गया है, यानी कि अब तीनों क्रिकेट के फॉर्मेट के एक ही कप्तान होंगे, यानी कि रोहित शर्मा अब भारतीय टीम के कप्तान के रूप में पूरी तरीके से नजर आने वाले हैं। वहीं इसमें बुमराह को उप कप्तान बनाया गया है। कांग्रेस ने शनिवार को कहा है कि वन रैंक वन पेंशन योजना को कोश्यारी समिति की सिफारिशों के अनुरूप लागू किया जाए। पार्टी ने भाजपा सरकार पर सैनिकों के बलिदान पर वोट बैंक की राजनीति करने का आरोप लगाया। कांग्रेस प्रवक्ता शक्ति सिंह गोहिल ने कहा है कि यूपीए दो सरकार ने ओआरओपी पर कोश्यारी समिति की सिफारिश को स्वीकार कर लिया था, लेकिन दुर्भाग्य से 2014 में सत्ता संभालने के बाद भाजपा अपने वादे से मुकर गई।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को इंदौर के देवगुराडिया ट्रेचिंग ग्राउंड में दक्षिण एशिया के सबसे बड़े बायो सीएनजी प्लांट का वर्चुअली उद्घाटन किया। 150 करोड़ की लागत में बने इस प्लांट से प्रतिदिन 550 मीट्रिक टन गीले कचरे का निपटान होगा। ये प्लांट एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट है। पीएम नरेंद्र मोदी ने गोबर धन संयंत्र को कम समय में पूरा करने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और उनकी टीम की सराहना की। फेसबुक ग्रुप पर लाहौरी नामक के संबंध में साझा किए गए एक पोस्ट के बाद सैकड़ों पाकिस्तानी और भारतीय नागरिक इस पर बहस कर रहे हैं। समा टीवी ने यह जानकारी दी है। जालंधर के सूरज जैन ने शनिवार को India Pakistan heritage club group के फेसबुक पेज पर इस उत्पाद की तस्वीर साझा करते हुए कैप्शन के साथ लिखा, प्यारे पाकिस्तानी मित्रों, हम आपका नमक खाते हैं। राजस्थान, जो कभी योद्धाओं की भूमि के रूप में जाना जाता था, अब व्यवसायिक कहानियों से गुलजार है। राज्य राष्ट्रीय स्तर पर और साथ ही वैश्विक प्लेटफॉर्म पर अपनी पहचान बना रहा है, जिसमें रेगिस्तानी राज्य को भारत में एक प्रमुख स्टार्टअप केंद्र होने की मान्यता मिल रही है। राजस्थान स्थित उद्यमियों के लिए राज्य अगला स्टार्टअप हॉटस्पॉट बन रहा है। निर्देशक तिरुमाला किशोर की तेलुगु पारिवारिक फ़िल्म आदा वल्लू मीकू जोहारलू चार मार्च को रिलीज़ होगी। फ़िल्म में अभिनेता शर्वानंद और रश्मिका मंदाना ने भूमिका निभाई है। फ़िल्म को सेंसर बोर्ड ने रिलीज़ के लिए मंजूरी दे दी है। उन्होंने इसे क्लीन यू सर्टिफिकेट भी दे दिया है। रश्मिका मंदाना ने तिरुमल्ला किशोर द्वारा निर्देशित और एसएलवी सिनेमा के लिए सुधाकर चेरुकुरी द्वारा निर्मित फ़िल्म में शर्वानंद की प्रेम रुचिका की भूमिका निभाई है। ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी ने शनिवार को कहा है कि ऑस्ट्रेलिया के राजधानी वियना में ईरान और विश्व शक्तियों के बीच किसी भी संभावित समझौते से ईरान विरोधी प्रतिबंधों को हटाना और प्रतिबद्धताओं के कार्यान्वयन के लिए वैध गारंटी शामिल होना चाहिए। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार राइसी ने अपने फ्रांसीसी समकक्ष इमैनुअल मैक्रो के साथ फ़ोन पर बातचीत के दौरान ये टिप्पणी की। भीमला नायक 25 फरवरी को रिलीज़ के लिए तैयार है। निर्माताओं ने शनिवार को पवन कल्याण और राणा दग्गुबाती अभिनीत फ़िल्म के की बड़े पैमाने पर रिलीज़ से पहले ट्रेलर रिलीज़ करने की घोषणा की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक भीमला नायक के निर्माताओं ने सोमवार इक्कीस फरवरी को हैदराबाद में यूसुफ गुडा पुलिस ग्राउंड में फ़िल्म के प्री रिलीज़ इवेंट की व्यवस्था की। इवेंट के दौरान बहुप्रतीक्षित फ़िल्म का थिएट्रिकल ट्रेलर लॉन्च किया जाएगा। जम्मू कश्मीर और लद्दाख में रविवार को मौसम शुष्क और सुहावना है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के दौरान भी यही स्थिति जारी रहने का अनुमान लगाया है। मौसम विभाग के एक अधिकारी ने आईएएनएस को बताया है कि 22 फरवरी को शाम से शुरू होकर दो दिन तक हल्की से मध्यम बारिश, बर्फबारी होने की संभावना है। न्यूनतम तापमान श्रीनगर में शून्य दशमलव एक, पहलगाम में माइनस फोर दशमलव तीन और गुलमर्ग में माइनस आठ दशमलव शून्य डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। यूपी के पूर्व सीएम और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने रविवार को जसवंत नगर के एक मतदान केंद्र पर अपना वोट डाला है। अखिलेश यादव करहल से चुनाव लड़ रहे हैं। रविवार को उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए तीसरे चरण का मतदान हो रहा है। तीसरे चरण में सोलह जिलों की उनसठ सीटों के लिए मतदान देखने को मिला।
पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए रविवार को जारी मतदान के बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने राज्यों के लोगों से अपील की है कि वो उनका साथ देने और निडर होकर जवाब देने वाले उम्मीदवार को अपना वोट दे। गांधी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के तीसरे चरण के लिए जारी मतदान के मद्देनजर राज्यों के मतदाताओं से विकास के लिए वोट देने की अपील की है और कहा है कि नई सरकार के गठन के साथ नया भविष्य बनेगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सिमरन सिंह, नुन्नू कुमार, गौतम कुशवाहा, राकेश कुमार, केशव कुमार सिंह, परवेज आलम, महेश दास, रंजीत मिश्रा, महेश मंडल, अंकित कुमार, सागर कुमार, रोहित कुमार, अरमान खान। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोरोना की तीसरी लहर को रोकने में केंद्र सरकार की तरफ से उठाए गए कदम से आप संतुष्ट है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।